गणपति बप्पा मोरया। ganeshchaturthi की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। तो चलिए आज हम बनाते हैं ganeshchaturthi स्पेशल लड्डू मोदक। हम इसको आटे के बनाएँगे जो बप्पा के लिए भोग लगाया जाता है स्पेशली इनका, और बहुत ही इजी मेथड्स के साथ हम आज आटे के लड्डू बनाएँगे और इनको हम कई दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले यहाँ एक कढ़ाई में घी ले लेंगे। ये मैंने एक कटोरी घी लिया है, इसमें से आधा कटोरी मैं अभी यूज़ कर रही हूँ और आधा कटोरी हमको बाद में यूज़ करना है। घी को गर्म होने देते हैं। अब हमने इसमें लेना है एक कटोरी भर के आटा, गेहूँ का आटा है तो उसको हम एक कटोरी के माप से ले लेते हैं। किसी भी चीज़ का झंझट नहीं है कि ग्राम में चाहिए कि कितने ग्राम चाहिए, कुछ झंझट नहीं है, बस एक कटोरी के माप से हमें इसको ले लेना है और लो फ्लेम पर हमको इस तरह से इसको भूनना है। अब हम यहाँ ऐड करेंगे आधा कटोरी करीब सूजी। इससे जो हमारे मोदक लड्डू तैयार होंगे ना, एकदम से दानेदार होंगे और खाने में भी टेस्टी लगेंगे। तो इसको भी हमें इस तरह से भून लेना है। उनको लो फ्लेम पर कम से कम हमें 10 मिनट के लिए भूनना है। जो घी बचा था उसमें से अभी थोड़ा सा घी और ऐड कर देते हैं। इसके बाद थोड़ा सा हमने रख लिया, उसको बाद में ऐड करेंगे। तो इसी तरह से इसको हमें भूनना है। जैसे जैसे सूजी और आटा भुनता जाएगा वैसे ही ये घी छोड़ने लगता है और इसको हमें ब्राउन होने तक भूनना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए बादाम। 8 से 10 कटे हुए बादाम ले लिए हैं और यहाँ 8 से 10 ही काजू लिए हैं काट के। 7 से 8 हमने यहाँ पिस्ता लिए हैं, थोड़े से हमने बचा के रख लिए और बाकी के हमने डाल दिए हैं। अब यहाँ हम लेंगे खसखस, 2 चम्मच करीब हमने खसखस ली है। थोड़ी सी इसको भी बचा लेना, बाद में काम आएगी। इसको हमें डाल देना है। खसखस अगर जर, है तो ज़रूर डालें खसखस, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है आटे के लड्डू के अंदर, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं अगर नहीं है तो। अब हम यहाँ पर ले रहे हैं आधा कटोरी मिल्क पाउडर। आप इसकी जगह पर आधा कटोरी मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा हम यहाँ डालेंगे 3 से 4 छोटे चम्मच दूध के, ताकि मिल्क पाउडर अच्छी तरह से घुल जाए। तो इसका एक जैसे मावा होता है ना खोआ, ऐसा थोड़ा सा इसका टेक्सचर आ जाएगा। तो ये देखिए इसको भी हमने भून लिया है 2 मिनट के लिए और इस तरह का हमारा आटा तैयार है लड्डू के लिए भून के। अब हम इसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ नारियल। ये सूखा नारियल है, इसको घर पर ही मैंने कद्दूकस कर लिया था और डाल दिया था। ताज़ा नारियल जो कद्दूकस करके डालते हैं उसकी खुशबू अलग ही आती है। तो यहाँ पर हमने कद्दूकस करके नारियल ले लिया है और फ्लेम को हमने कर दिया है अभी बंद, क्योंकि नारियल जल्दी से भुन जाता है और स्मेल करने लगता है।
बस हमारी सारी सामग्री तैयार है। अब हम इसको गैस से उतार लेते हैं और एक बर्तन में इसको हमें ट्रांसफ़र कर लेना है ताकि ये जो हमारा आटा है वो जल्दी से ठंडा हो जाए। 10 से 15 मिनट के लिए इसे ठंडा होने देना है। ये देखिए आटा जो हमने भुना था वो ठंडा हो चुका है और इतना ठंडा हुआ कि हम बस इसको टच कर पा रहे हैं, ज़्यादा भी ठंडा नहीं करना है। अभी हम यहाँ ऐड करेंगे वन फोर्थ टेबल स्पून इलायची पाउडर और यहाँ पे मैं आठ से दस किशमिश को ले लिया है काट के, उनको भी इसमें डाल देना है और मिक्स कर देना है। और अब हम यहाँ ऐड करेंगे इसमें एक कप शुगर पाउडर। बूरा लिया है मैंने, अगर बूरा नहीं है आपके पास तो चीनी को आप मिक्सिंग जार में पीस के उसका पाउडर तैयार कर लें, तो उसको उसमें मिक्स कर सकते हैं। इसको अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है इस तरह से। और इसको हमें लड्डू की शेप देनी है तो इसमें हम ऐड करेंगे जो हमारा बचा हुआ घी था वो। ये इतना हमारा घी बचा हुआ था उसको हमने इसमें ऐड कर देना है ताकि ये बनने लग जाए। और अभी हमको देखना है कि ये बन रहा है कि नहीं। अभी उस, उस कंसिस्टेंसी का नहीं आया तो इसमें हमने डाला है तीन से चार चम्मच दूध। अभी देख रहे हो ना इसका टेक्सचर, तो इस तरह से देखिए लड्डू बनने लग गए हैं इसके। तो ये हमारा आटा तैयार है लड्डू के लिए। अभी यहाँ पर देखिए हमने एक मोल्ड ले लिया है सांचा, इसमें हम इस तरह की डिज़ाइन के लड्डू बनाएंगे। कई तरह से मोदक बनाए जाते हैं, एक इसी तरह से भी मोदक बनाया जाता है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको घी से ग्रीस कर लेते हैं ताकि इसमें जो आटा है ना वो चिपके नहीं। और इसमें थोड़े से बचे हुए जो पिस्ता थे ना वो डाल देते हैं, देखने में सुंदर लगते हैं। अब हम इसमें वो सारा आटा भर लेते हैं इस तरह से दबा के, और थोड़ा सा टाइट भरना है ताकि इस पर जो शेप बनी हुई है डिज़ाइन वो लड्डू के ऊपर उभर के आ जाए। इस तरह से हमको इसे भर लेना है और ये देखिए इस तरह से हमें हाथ पे निकालना है। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर लड्डू बन के तैयार हुआ है ना। हमारे गणेश जी के लिए मोदक इसी तरह से हमें तैयार कर लेनी है। तो ये सारे मोदक हमने तैयार कर लिए हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं आटे के मोदक। और बहुत सारे मोदक की रेसिपी भी मैंने दे रखी है, अपने चैनल पर बनाए हैं, तो आप उनको एंड स्क्रीन में देख सकते हैं और वो भी आप बना सकते हैं गणेश जी के लिए। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, जो आटा बचा हुआ था ना, उसको हम इस तरह से इकट्ठा कर लेते हैं। इसमें एक चम्मच मैंने दूध और मिलाया है और इसको हम हाथ से बनाएंगे। अगर मोल्ड नहीं है आपके पास तो कोई नहीं, आप इस तरह से इसको मो, modak की शेप दे दें हाथ से, उंगलियों से इस तरह से। बिना मोल्ड के भी हम modak तैयार कर सकते हैं गणेश जी के लिए। और एक चम्मच की सहायता से इस तरह उस पर लाइन बना दें तो ये हमारा बिना मोल्ड वाला modak बनके तैयार हो जाएगा। देखा कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही प्यारा लग रहा है ना। मोल्ड नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इस तरह के modak भी बना सकते हैं। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और उस पर थोड़े से हम खसखस के बीज डाल देते हैं। तो लीजिए, तैयार है हमारे गणेश जी के लिए modak लड्डू का भोग। बहुत ही टेस्टी बनता है और गणेश जी को बहुत ही पसंद आता है। आटे के modak हैं ये। आपके पास अगर ज़्यादा इंग्लिश नहीं है तो आप इनको इजीली बना सकते हैं कम इंग्रेडिएंट्स के साथ। ये देखिए मैंने तोड़ के भी दिखाया है कितना सुंदर modak बन के तैयार हुआ है और झटपट से ये बन जाते हैं बहुत ही आसान विधि के साथ। ये देखिए, और हम इनको कम से कम आठ दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो आप ये modak बनाइए, खाइए, गणेश जी को modak का भोग ज़रूर लगाइए। अगर recipe पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you.